हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका देश दुनिया की तमाम खबरों में। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे देश की तमाम ऐसी खबरें जिसे जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। तो शुरू करते हैं सबसे पहले। जी हां दोस्तों, कुछ हाईलाइट्स देख लेते हैं। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं मैं आपको एक और बहुत ही बड़े कलाकार की हो गई ही निधन। जी हां दोस्तों, आपको पता है कि एक दिन पहले ही जी हां दोस्तों इरफान खान का निधन हुआ और आज ही जो जी हां दोस्तों आज हो चुका है निधन एक और भी बहुत बड़े कलाकार जिसे आप जानते होंगे। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ ऋषि कपूर के बारे में। तो जानेंगे इस खबर को भी विस्तार से। जी हाँ दोस्तों, अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। अगली सबसे बड़ी खबर आ रही है जी हां दोस्तों टेलीकॉम कंपनियों की। जी हां दोस्तों, वोडाफोन आइडिया देगा ग्राहकों को हर दिन दो जीबी इंटरनेट, वो भी अनलिमिटेड कॉल के साथ। जी हां दोस्तों, जानेंगे इस खबर को विस्तार से। जी हां दोस्तों, माइकल होल्डिंग ने बताया क्यों बोर्ड जल्द ही क्रिकेट शुरू करने का जो है मजबूर हो जाएंगे। जी हां दोस्तों, क्रिकेट आपको फिर से देखने को एक बार मिल जाएगा। भले ही कोरोना वायरस जो है चारों तरफ फैला हुआ है, लेकिन इसके बावजूद जो है वो क्रिकेट का जो है मैदान पे क्रिकेट के खिलाड़ी नजर आते हुए दिखेंगे। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हां दोस्तों, कोरोना के वायरस के प्रकोप के बीच में भी मार्च में, जी हां दोस्तों, मार्च महीने में भारत में आए थे तीन लाख अट्ठासी हजार विदेशी पर्यटक। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हां दोस्तों, मजदूर छात्रों की घर होगी वापसी। जी हां दोस्तों, चलेगी स्पेशल ट्रेन। अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हां दोस्तों, अगली सबसे बड़ी खबर आ रही है रिलायंस की कंपनी। जी हां दोस्तों, सबसे बड़े, जी हां दोस्तों, भारत के सबसे धनी व्यक्ति मुकेश अंबानी ने जो है ऐलान किया है कि वो सैलरी काटेंगे। जी हां दोस्तों, यानी कि एम्प्लॉय की सैलरी में होगी कटौती, तो कितनी कटौती होगी जानेंगे इस वीडियो के अंदर। और साथ ही दोस्तों, इस वीडियो के अंत में आपको बताऊंगा मैं आपको प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कौन कौन सी नई योजनाओं का जो है शुभारंभ कर दिया है। अगर अभी तक आपको इस योजनाओं का नहीं पता तो अगर आपको इसका लाभ नहीं मिला तो आप जो है इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं सबसे पहली खबर के साथ। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहली खबर आ रही है आज की सबसे बड़ी खबर, वो है ऋषि कपूर। जी हाँ दोस्तों, ऋषि कपूर के जो है अब नहीं रहे हमारे बीच। जी हाँ दोस्तों, बॉलीवुड के बहुत ही बड़े और बहुत ही मंझे कलाकार थे। जी हाँ दोस्तों, बॉबी फिल्म से इन्होंने अपनी शुरुआत की थी करियर की। जी हाँ दोस्तों, और अभी एक दिन पहले जी हाँ दोस्तों 2020 जैसे एक मनुष्य, जी हाँ दोस्तों, एक मनुष्य कहते हैं जिसे कोरोना का वायरस का जो अपडेट आ गया, जिसकी वजह से कोरोना की वजह से पूरी दुनिया में जी हाँ दोस्तों दो लाख से ज़्यादा लोग अभी तक मारे जा चुके हैं। उसके बाद हमारे भारत में से जी हाँ दोस्तों लगातार दो दिन में दो सितारे जो है हमारे बीच नहीं रहे। इसी प्रकार दोस्तों इस समय सबसे बड़ी खबर जो आ रही है वो है कोरोना अपडेट्स को लेकर। चलिए जानते हैं कितनी केसेस अभी तक जो है भारत में अपडेट हो चुके हैं। तो दोस्तों पहले मैं आपको बता देता हूँ पूरी दुनिया में, जी हाँ दोस्तों, पूरी दुनिया में इस समय 3.21 मिलियन, जी हाँ दोस्तों, यानी बत्तीस लाख बत्तीस लाख लोग जो है अभी तक कोरोना के संक्रमण से पॉजिटिव पाए जा चुके हैं। अगली सबसे बड़ी खबर है, जी हाँ दोस्तों, नौ लाख छियासी हजार लोग ठीक भी हो चुके हैं, यानी कि ये भी बहुत अच्छी खबर है। लगभग दस लाख करीब लोग जो है ठीक भी हो गए, यानी कि उनके बॉडी के अंदर जो है एंटीबॉडी तैयार हो जाती है जो कोरोना संक्रमण को हरा देती है। और अभी तक अगर मरने वालों की संख्या की बात करें तो दो लाख अट्ठासी हजार लोग अभी तक जो है कोरोना की वजह से जो है अपने जान को गंवाना पड़ा। बात करते हैं भारत की। जी हाँ दोस्तों, भारत में अगर बात करें तो सबसे ज्यादा जो केसेस है वो है महाराष्ट्र में, जहां पे नौ हजार तीन सौ अठारह जो है कोरोना के मामले सामने आए हैं और जिसमें से चार सौ लोगों की मृत्यु हो चुकी है। बात करते हैं अब इंडिया में। जी हाँ दोस्तों, इंडिया की बात करें तो तैंतीस हजार छह सौ दस, जी हाँ दोस्तों, स्वास्थ्य मंत्रालय ने जो है आंकड़ा जारी करते हुए बताया कि तैंतीस हजार छह सौ दस लोगों को कोरोना का जो है संक्रमण पाया गया, जिनमें से आठ हजार तीन सौ लोग ठीक होकर अपने अपने घर जा चुके हैं। मरने वाले की संख्या की बात करें तो 1075 लोग जो है अपने आप, जी हाँ दोस्तों, जान गंवानी पड़ी भारत में। अगली सबसे बड़ी खबर की बात करते हैं जी दोस्तों, मजदूर छात्रों की घरों की वापसी। जी हाँ दोस्तों, ये विषय बहुत ही गंभीर था और इसके ऊपर जो है सरकार ने जो है फैसला भी किया। अब सुप्रीम कोर्ट ने भी जो है इसमें आदेश दिए केंद्र सरकार को कि वो सात दिन के अंदर फैसला दे कि अगर लॉकडाउन बढ़ता है या नहीं बढ़ता है, उसके बावजूद गरीब मजदूर तबके के लोग, छात्र छात्राएं और पर्यटक जो एक जगह से दूसरे शहर पर घूमने गए थे, उन सभी फंसे हुए लोगों को सरकार जल्द से जल्द निकाले। जी हाँ दोस्तों, इसके ऊपर बहुत खड़ी खबर आ गई है कि अब जो है बसों के माध्यम से होगा। जी हाँ दोस्तों, बसों के माध्यम से जो है तमाम फंसे हुए लोग जो मजदूर हैं, गरीब हैं, जो भी पढ़ाई की जाएगी जो है नजर से जो है दूसरे राज्य में जाके बस गए हैं और वहां पे लॉकडाउन के चलते फंस गए थे, उन सभी लोगों को जो है निकालने की जो है मुहिम चालू हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, राजस्थान सरकार ने बसें के चलाकर भी जो है इसकी शुरुआत भी कर चुकी है। साथ ही उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने तो छह तीन सौ बसें, जी हाँ दोस्तों, तीन सौ बसें चलाकर कोटा में फंसे अपने छात्रों को निकाल भी लिया और वो अब अगले स्टेप यानी कि मजदूरों के लिए, जी हाँ दोस्तों, मजदूरों के लिए जो है बसों चलाने के जो है प्रावधान कर रहे हैं। और अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, बिहार के उप मुख्यमंत्री, जी हाँ दोस्तों, उन्होंने कहा है कि मजदूर छात्रों की होगी घर वापसी। बिहार सरकार ने केंद्र सरकार से विशेष ट्रेन चलाने की जो है मांग की है। जी हाँ दोस्तों, उप मुख्यमंत्री ने कहा है कि बिहार के कि उन्होंने कहा है कि बिहार के तमाम लोग जो है बहुत ही ज्यादा संख्या यानी सत्रह लाख लोग ऐसे बिहार के हैं जो अन्य राज्यों में फंसे हुए हैं। यानी इन सत्रह लाख लोगों को बसों के माध्यम से ले आना बहुत ही मुश्किल है। इसीलिए उन्होंने कहा है कि सरकार से, केंद्र सरकार से गुजारिश है कि वो स्पेशल ट्रेनें चलाने की जो है उन्हें परमिशन दे, ताकि स्पेशल ट्रेनों के माध्यम से वो तमाम बिहारी लोग जो भी अन्य राज्यों में फंसे उन्हें जो है लाया जा सकता हो। उप मुख्यमंत्री ने कहा है कि साफ साफ की बसों के माध्यम से इतने बड़ी लोगों संख्या में जो लोग हैं उनको लाना मुश्किल होगा और साथ ही उसमें बहुत ज्यादा समय चला जाएगा, जिसके चलते उन्होंने कहा है कि स्पेशल ट्रेन जो है चलाई जाए ताकि वो तमाम बिहारी के लोगों को जो है बिहार वापस ला सके। अगली सबसे बड़ी खबर की बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, लॉकडाउन के चलते तमाम ऐसे लोग हैं जिनके जो है रोजगार जा चुकी है और कुछ ऐसे लोग हैं जिनकी रोजगार अभी बची हुई है, लेकिन जिनकी रोजगार बची हुई है उनके ऊपर भी जो है खैर नहीं है, क्योंकि दोस्तों तमाम कंपनियां, जी हाँ दोस्तों, तमाम कंपनियां ऐसी हैं जो जो एम्प्लॉयज हैं उनकी जो है सैलरी काटी जा रही है। तो जानते हैं इस खबर को भी। जी हाँ दोस्तों, कोरोना महामारी के बीच रिलायंस ने जो है सैलरी में कटौती का जो है ऐलान किया है। कोरोना महामारी जो कोरोना पेंडेमिक के बीच में जो है रिलायंस ने सैलरी कट का ऐलान किया है। हाइड्रोकार्बन बिजनेस में काम करने वाली एम्प्लॉय जिनकी सैलरी पंद्रह लाख सालाना से ज्यादा है उनके फिक्स्ड पे में से 10 परसेंट की जो है कटौती होगी, यानी कि जिनकी सालाना 15 लाख है उनके ऊपर जो फिक्स्ड पेमेंट है उस पे से जो है 10 परसेंट की कम, कटौती होगी। आज रिलायंस इंडस्ट्रीज का तिमाही रिजल्ट आने वाला है। जी हाँ दोस्तों, तिमाही बजट जो है उनका पेश होने वाला है। हाइड्रोकार्बन बिजनेस में काम करने वालों की जो है सैलरी में कटौती होगी। पंद्रह लाख से ज्यादा सालाना है तो आपको जो है 10 परसेंट का जो है कटौती होगी। सीनियर लेवल पर यानी 30 से 50 परसेंट की हो सकती है कटौती, यानी कि अगर आप उससे ज़्यादा हैं, अगर आपकी सैलरी सीनियर लेवल पे आ जाती है, यानी कि अगर आपकी एज 30 से 40 के ऊपर है और उसके बाद आप सीनियर में आ जाते हैं तो आपकी जो सैलरी है वो आधा आएगी। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको पचास हज़ार आता था तो पच्चीस आएगा, पाँच लाख आता था तो आपको ढाई लाख आएगा। इस हिसाब से यानी आप समझ सकते हैं कि इतना बड़ा नुकसान होने वाला है जिनकी नौकरियाँ बची है उसके बावजूद। जी हाँ दोस्तों, ऐसे महामारी के समय में जहाँ पर लोगों के पास रोज़गार नहीं है और जिनके पास रोजगार है, जिनकी नौकरियाँ बची हुई हैं, उनकी भी जो है बचने के जो है कगार पर नहीं है। क्योंकि 50 परसेंट अगर आप सोच लीजिए किसी की सैलरी अगर 50 परसेंट कम हो जाए तो वो कैसे अपने घर को चलाएगा, कैसे वो लोन भरेगा, कैसे वो अपने बच्चों की फीस भर सकता है, कैसे वो जो है घर का राशन चलाएगा। तमाम ऐसी चीज़ें हैं दोस्तों जिनके अगर हम बात करें तो बहुत ही जो है बड़ी समस्या है भारत सरकार के सामने। जी हाँ दोस्तों, और जल्द ही जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है इसके लिए जो है कुछ ना कुछ घोषणा करनी चाहिए। अगली सबसे बड़ी खबर की बात करते हैं। जी हाँ दोस्तों, शिक्षा जगत से सबसे बड़ी खबर आ रही है। जी हाँ दोस्तों, काफी विद्यार्थी ऐसे होंगे जो खुश होंगे इस खबर को सुनकर, क्योंकि दोस्तों आज को मैं वीडियो बताने वाला हूं आपको शिक्षा जगत में। जी हाँ दोस्तों, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया, जी हाँ दोस्तों, जो वहाँ के एजुकेशन मिनिस्टर भी हैं, जी हाँ दोस्तों, उन्होंने साफ साफ कह दिया है कि सीबीएसई और टेंथ के बच्चों को जो है पास किया जाएगा। यानी कि अब वहाँ के बच्चों की जो है चिंता समाप्त हो गई होगी, क्योंकि काफ़ी लोग ऐसे हैं जो बच्चे जो लगातार पढ़ रहे हैं और लगातार इस चिंता में भी हैं कि कब लॉकडाउन खुलेगा, तीन मई को खुलेगा नहीं खुलेगा, कब पेपर्स होंगे, कब से स्टार्ट किया जाए। एक स्ट्रेटजी होती है उनकी, एक जो है रणनीति होती है, वो जो है काफ़ी समय से जो है डिस्टर्ब थे। और ऐसे ही तमाम ऐसे राज्य हैं जहाँ पे जो एग्जाम्स बाकी हैं और उन राज्यों के जो विद्यार्थी हैं उनकी भी यही चिंता है कि आखिर पेपर होगा या नहीं होगा, होगा तो कब तक हो जाएगा और क्या जो है इसके रिजल्ट होंगे, कैसे वो जो है पेपर्स कराएंगे, कुछ पैटर्न्स में चेंज होगा या पुराना ही पेपर पैटर्न्स आएगा। कुछ लोगों के बीच में जो है ये भी डर है कहीं सरकार ऑनलाइन एग्जाम तो नहीं लेगी। ऐसे तमाम क्वेश्चंस है जो बच्चों के मन में घूम रहे हैं। फिलहाल जो है दिल्ली के लिए तो बहुत ही अच्छी खबर है कि दिल्ली की सरकार ने जो है इस चिंता को जो है दूर कर दिया है। उन्होंने साफ साफ कह दिया कि दसवीं और सीबीएसई बोर्ड यानी बारहवीं के बच्चों को जो है पास कर दिया जाएगा, साथ ही कॉलेज में पढ़ने वाले बच्चों को भी जो है प्रमोट किया जाएगा। उनके जो है प्रीवियस ईयर के मार्कशीट या फिर छमाही यानी कि आपका जो लास्ट पेपर हुआ रहेगा सेमेस्टर का, उसका जो है मार्क्स देख के और टेन परसेंट की ग्रोथ के साथ जो है आपको पास किया जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का ये वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों आप जानते हैं कुछ ऐसी जो खबरें हैं जो आपको जानना बहुत जरूरी है, जैसे कि कुछ इंपॉर्टेंट नोट्स। जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट नोट्स में मैं आपको बताने वाला हूं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दो हजार रुपये तमाम किसानों के खाते में जमा कर रहे हैं। यानी कि अगर अभी तक आपके खाते में जमा नहीं हुआ है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं कि सर हमारे खाते में पैसा नहीं जमा हुआ, तो मैं आपको बताऊंगा अगला प्रोसेस क्या करना है आपको। दूसरी सबसे बड़ी खबर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जितनी भी पैसे यानी कि जो भी योजनाएं बनाते हैं, जो भी पैसे आपको देते हैं, यानी केंद्र सरकार से जो पैसा आम आदमी के खाते में आता है वो सिर्फ और सिर्फ जनधन खाते में ही आता है। यानी कि अगर आपके पास जनधन खाता नहीं तो आपको सरकार से कोई मदद नहीं मिलेगी। इसके लिए क्या करना होगा दोस्तों, आपको खुलवाना होगा आपका जनधन खाता, वो भी खुलेगा क्योंकि लॉकडाउन में बैंक चालू है। जी हाँ दोस्तों, लॉकडाउन में बैंक चालू है, इसका मतलब ये नहीं कि आपको जो है भीड़ लगा देनी, बिल्कुल भी नहीं। आपको जो है आराम के साथ, जी हाँ दोस्तों, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करते हुए आपको बैंक जाना होगा। बैंक जाके एक छोटा सा फॉर्म भरिए, वहाँ पे रुपए कार्ड मिलेगा। उसके बाद वो फॉर्म भरने के बाद आपका जो है खाता अगर उस बैंक में पहले से है तो उसे कन्वर्ट कर दिया जाएगा जनधन खाता में, या फिर आप एक नया खाता खोल के भी जनधन खाते के रूप में अपना अकाउंट चला सकते हैं। और इसी खाते में आपको सरकार द्वारा जो है मदद भेजी जाएगी। जितनी भी महिलाएं देख रही हैं इस वीडियो को, उनको बता दूं क्योंकि उनके खाते में पाँच पाँच सौ रुपये जो है सरकार देने वाली है। और साथ ही जी हाँ दोस्तों, आप सभी के लिए एक अच्छी खबर ये भी है कि अभी तक जो आपको 2500 ये सब मिलने वाले थे, उनके अलावा जी हाँ दोस्तों आपको एक एक हजार जो है राज्य सरकार देने वाली है। जी हाँ दोस्तों, तो ये राज्य सरकार पैसे कैसे मिलेगी? जी हाँ दोस्तों, आपको जाना होगा वेबसाइट पे, जो आपके राज्य का सरकार का जो है ई पोर्टल वेबसाइट जिसे हम कहते हैं। तो ये ई पोर्टल वेबसाइट पे जब आप जाएंगे, जैसे राजस्थान के हैं तो आप राजस्थान के ई पोर्टल पे जाइए, महाराष्ट्र के तो महाराष्ट्र में जाइए, बिहार के तो बिहार में जाइए। तो जहाँ पे आप हैं वहाँ के ई पोर्टल में जाइए, वहाँ पे देखिए मुख्यमंत्री जो है राहत कोष योजना के अंतर्गत आपको जो है एक एक हजार रुपये जो है दिया जा रहा है। तो दोस्तों इन सभी सुविधाओं का लाभ उठाइए। अगर आपको नहीं मिला तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। और साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर जी हाँ दोस्तों आपको राशन नहीं मिल रहा है, जी हाँ सबसे बड़ी समस्या यह है कि लॉकडाउन में ऐसे लोग हैं जिनके पास राशन नहीं खाने को, लेकिन सरकार जो है सभी लोगों को, चाहे उनके पास राशन कार्ड हो चाहे राशन कार्ड ना हो, तमाम लोगों को पाँच पाँच किलो जो है गेहूं चावल बांट रही है, और वो भी मुफ्त। आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, आपको जाना होगा किसी भी सरकारी राशन की दुकान पर, वहां पे आपको जो है राशन कार्ड नहीं है तो भी और है तो भी, जो भी है आपके पास दिखाकर अपना पहचान पत्र आप वहां से राशन ले सकते हैं। आपके परिवार में जितने सदस्य हैं उसके हिसाब से आपको पाँच पाँच किलो, यानी पाँच लोग हैं तो पच्चीस, तीस, छः लोग हैं तो तीस, इसी हिसाब से यानी पाँच का जो है गुणा हो जाएगा जितने लोग हैं और उतना राशन आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों आप सभी लोग सुरक्षित रहिए, घरों में रहिए, सेफ रहिए। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को शेयर कर सकते हैं आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग, ताकि उनके पास भी ये जानकारी पहुंच सके। कुछ ऐसे मजदूर हैं जिनके पास जो है ज़्यादा नॉलेज नहीं होता, एटलीस्ट आप वीडियो शेयर करेंगे तो इससे क्या होगा, उनके पास पहुंच सकता है और उनको भी जो है ये सारी सुविधाएं मिल सकती हैं।